Hey everyone, my name is Aditya and welcome back for another video So guys, जैसा कि आप सब जानते हैं, मैं Blue Man का Hair Growth Challenge फॉलो कर रहा हूँ मेरी Hairland अभी काफी लंबी हो चुकी है मैंने हैस्टाइल भी अपनी चेंज कर दिये विकोज मेंगी जो पुरानी कुफ हैस्टाइल थी उन्हें इस इन लोंग हैर में मेंटेन करना काफी मुश्किल था और मुझे काफी ज्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं अपनी न्यू हैस्टाइल का टुटोरियल करके बताऊ So in this video मैं आपको step by step बताऊंगा कि मैं अपनी हैस्टाइल को कैसे अचीव करता हूँ कि यह हैस्टाइल एक साइट स्वेफ्ट हैस्टाइल है मीनिंग आपकी हैरलेंद अराउंड 5-6 इंच होनी चाहिए तब ही आप इस हैस्टाइल को अचीव करता होगा आपको बताता हूँ कि मैं इस हैस्टाइल के लिए कौन-कौन से प्रोड़क्स यूज करूंगा वैसे म नहीं उसक्ते में साइट सब्सक्राइब अब शाय करूंगा लेगा यह मुझे लाइटवेट होल्ड एंड कंट्रूल देगा साथ के साथ कोड़ा वोल्यूम भी देगा मेरी हैस्टाइल मैं इसमें इन बिल्ड हीट प्रोडेक्शन भी है विच इस अमीज़ एंड जो लास्ट प्रोड़क्ट है वह ब्रिल क्रीम बॉल्ड होल्ड हैर वैक्स यह प्रोड़क्ट आपको स्ट्रॉंग होल्ड मैट फिंच देगा एंड मैंने इसे अभी पर्चेस किया एं इसने मुझे काफी अच्छे रिजर्स दिये एं तो मैंने सोचा क्यों नहीं इसे इस वीडियो में यूज किया जाए सो जो फाइनल प्रड़क्ट है वह ब्रिल क्रीम वह डोल्ड हैर वैक्स विदाउट वेस्टिंग इनी मोर ताइम ले नुमान यूज करूंगा इसके हैं से मेरे हैर में लाइटवेट होल एंड वोल्यूम आ जाएगा एंड मुझे काफी अच्छा कंट्रोल भी मिलेगा है अध्यम नव नव अपने अपने को कौन कर ओम और पोजीशन पर एंड वन थिंग तो कीप इन माइन यह चलक नेचुरल स्मूद लोकिंग है तो आपको अपने हैंड को नेचुराल डिरेक्षण में ही को अंग देन मेरे हैं मेरे राइट से लेफ में नेचुरली ग्रोफ होते हैं तो मैं अपने हैर को राइट टू लेफ्ट ही कॉंब करूंगा एंड नाव इस ताइन फॉर ब्लो ड्राइब अपनी साइट को ड्राइब करूंगा विकॉस मेरी साइट थोड़ी बड़ी है इन्हें पीछे की तरफ ड्राइब करने से यह बाद में बीच में कोई भी प्रॉब्लम क्रेट नहीं करें मैं अपने हैर तो ड्राइक करते करते मैं अपने हैर को उसी रालेक्शन में ड्राय करोंगा जिस रालेक्शन में मैंने अपने खरंप किया था फो मैं अपने हैर को Рight to left flat करूंगा इस पॉइंट मेरे हैर अराउंड 80 परसेंट राए हो चुके हैं मोस्ली जो वैटनेस बची है वो इस एरिया में अपने हैर को अपसाइड डाउन ड्राय करूंगा इसके हैल्प से सारी वैटनेस भी चली जाएगे मेरे हैर में वॉल्यूम भी क्रियेट हो जाएगा अब मेरे हैर कंप्लीटली ड्राय हो चुके हैं अब मैं अपने ब्लो ड्रायर को कोल्ड सेटिंग्स पर स्विच्च करके अपने हैर को वापिस 30 सेकंड्स तक ड्राय करूंगा ताकि मेरी हैस्टैल पोजिशन पर लॉक हो जाएग लोड़ाइंग इस नाव फिनिज्च एंड नेक्स में अपने फ्रिंज एरिया में स्ट्रेटनर यूज़ कर रहा हूं ताकि मेरा फ्रिंज एरिया स्ट्रेट हो जाए यह स्टैप कंप्लीटली ऑप्शनल है आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं बट मैं इसे कर रहा हूं बिकोज मुझे अपने फ्रिंज एरिया को स्ट्रेट करना है तो अब सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है ओल्मोस्ट जो फाइनल स्टेप बची है वह फिनिशिंग प्रोड़क्ट एड़ करना है और मैं आप फिनिशिंग प्रोड़क्ट आपको बताए ब्रिल क्रीम का और मैं अपनी हैस्टाइल को फिनिश करूंगा तो इस फिनिश एंड नाव मैं आपको स्पिन देके बताता हूं कि मेरी हैस्टाइल कैसी लग रही है वेल गईज यह था मेरा step by step process इस हैस्टाल को अचीव करने का hope आपको वीडियो helpfull लगी होगी और आप भी इस हैस्टाल को अचीव कर पाएं अगर आपको वीडियों helpful लगी है तो इस वीडियो के नोटिफिकेशन शाउट आउट का तो इस वीडियों का नोटिफिकेशन श तो अगर आपको मेरे वीडियो पर फिचर होना है तो आपको फी मेरे चनल को subscribe करना पड़ेगा बैल आयकन दबाना पड़ेगा और मुझे कमेने सेक्षन में बाताना पड़ेगा कि आपने ऐसी कर दिया है विछ दो आपनद हमाले कर दिया भी है, फीचर होना है प्रोड़क्स के फर्स्ट इंप्रेशन करूंगा तो आपको डेफिनेटली मुझे फॉलो करना चाहिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में बिल जाए वैल गाइस गुट्बाइ करने का टाइम आ चुका है थेंक यू गाइस सो मच फॉर वाचिंग मैं वीडियो आई लव चिछ प्रोड़क्स वेट्डरेशन में राइसरो ए तो आपके लिए प्रोड़क्स और जाएसिए्टार्ट। ग्रोड़क्या थाओटपाट्यों वर्ड़क्स प्रोड़क्स अूर्च्त चाहिसए्ट